अपने सफेद बालों से परेशान है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेलपफुल होगी आप कुदरती रूप से अपने बालों को काला कर पाएंगे आज की वीडियो में आपको एक बिल्कुल नेजल तरीका बताऊंगे जिसके रेगुलर इस्तमाल से आप अपने बालों को काला कर पाएंगे फ्रेंड्स मार्किट के रेडिमेट प्रोडक्ट हेर डाई हेर कलर से आप अपने बालों को जट से काला कर सकते हैं लेकिन इन रेडिमेट प्रोडक्ट में केमेकल बहुत ही ज़्याद मातरा में होता है जिसके इस्तमाल से हमारे बा तो आपकी रेमनी में लोहे के तत्व मिल जाएंगे और आपकी रेमनी बहुत ही ज्यादा जब अपया दस्वनेंगे लोहे की और हम यहां पर ले रही हूँ ब्रह्मी चुलन भी हमारे बालों को काला करने में बहुत ज्यादा है। यहां पर भी मैं ब्रह्मी चुलन का एक चमच ले लोथारंगे। और हम एड करऊंगी ब स्सक्राइब कर दोंगी ब्रिंग राज पोर्डऊर। फ्रेंग्राज पोडर, ट्रिफला चूरन और प्राहमी चूरन यह तीनों ही मिलकर हमारे बालों को कुदरदी रूप से काला करने में बहुत ही जादा मदद करते हैं और मैं यहाँ पे मैं ले रहे हूँ काली कॉलोंजी का पोडर कफोलोंजी को रोस्ट करके मैंने इनको एक महीं सा पेस्ट और त्यार कर लिया है weddings थो दर करके तेल मिखसी मेंद से रख सकते हैं ता ओको आप पोल ये pew habrc पोडर का 1 प्र 있게 थे कुंव्पन सबखने लिए श्वपन सब JON जादा हाई और मीडियम बिल्कुल भी नहीं रखना और हमें हापेस में एक गिलास पानी एड़ कर लोगे और इसको ऐसे ही धीरे धीरे स्पून की हेल्प से हिलाती रहोंगी और हमें इसको तब तक पकाना है जब तक के एक गाड़ा सा पेस्ट ना बन जाए एक अच्छा सा अब यह दिरे दीरे इसका पानी सोखने लग है अर यह जेल में करें होने लगा हैं अब हमारी इस डाई का सारा पानी शोख गया है और यह बिल्कुल जैल फोर में ट्यार हो चुका है अब मैं इसको थोड़े देर के लिए ऐसे ही ला रहीए हूं और इसको ठंडा के लिए क कितना चॉक्री इतना स्मूफ सा पेस्ट हमारा त्यार हुआ है अब मैं इसको ठंडा होने के लिए तहीं छोड़ दूँगी हमारा ये पेस्ट है बिल्कुल ठंडा हो गया है और अब मैं इसमें चीज और एड़ करूंगी फ्रेंड्स वह है पतंजली का एलोवेरा जल आप इ अब मैं इन वहत्ता रहीं है अब मैं इन गुट तरीके से मिक्स कर लोगे आपस में या देखें आपको कुछ तेर के लिए इनको ऐसे ही लाते रहना है ताकर या आपस मैं एशच है दरीके से मिलजाएं हमारे ये डाय बिल्कुल तियार है अपने बालों पर लगाने के लि कुछ के हेलप से अपने हाथों से अबर किसे भी तरीके साप इसको प्लाए का सकते हो यह बिल्गुल नैचुरल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तो फ्रेंड्स यह थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी बेच चलेगे तो प्लीज